Hello friends, kitchen by Snehal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ
काला चना के मसाला सब्जी की रेसिपी। काला चना जो है वो प्रोटीन और आयरन से भरपूर होते हैं, तो काला चना जो है बहुत ही हेल्दी होता है और इसकी जो सब्जी है ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और ये जो सब्जी है इसे बनाने में समय भी बहुत कम लगता है और कम मेहनत में आप इस मज़ेदार सब्जी को बना के तैयार कर सकते हैं।
रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
काला चने की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक तिहाई कप काले चने को रात भर पानी में भिगो के रख दिया था। तो आप देख सकते हैं कि भीगने के बाद काले चने कुछ इस तरह से दिखेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसे प्रेशर कुकर में डाल के इसे अच्छी तरह से उबाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये चने को प्रेशर कुकर में डाल दिया है। इसी के साथ यहाँ पे पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने मेजरिंग कप से दो कप पानी का इस्तेमाल किया है एक तिहाई कप चने के लिए। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। अब हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। तो स्वाद के अनुसार यहाँ पे नमक डाल दें और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे उबाल लेंगे। तो यहाँ पे प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे हमें इसकी एक सीटी लगानी है। जैसे ही प्रेशर कुकर की एक सीटी लग जाएगी, हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम लो कर देंगे और 15 से 20 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो इस तरह से ना हमारे जो काले चने हैं बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये जो प्रेशर कुकर है इसे अपने आप ही ठंडा होने दे। जैसे इसका प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा हम कुकर को खोलेंगे और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे जो चने हैं पक के तैयार हो गए हैं। तो एक बार इसे चेक कर लेते हैं हम। तो ये देखिए इस तरह से हमारे जो चने हैं इसे इस तरह से आप दबा के देख लीजिए। आप देख सकते हैं कि चने एकदम परफेक्टली पक के तैयार हुए हैं। तो अब हम चलते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। सब्ज़ी बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एक पैन में तेल डाल देंगे। तो तकरीबन तीन बड़े चम्मच के करीब यहाँ पे तेल का इस्तेमाल करें। तेल के गर्म होते ही हम यहाँ पे राई डाल देंगे। तो यहाँ पे आधा छोटा चम्मच राई का इस्तेमाल करें। यहीं पे आधा छोटा चम्मच हम जीरा डाल देंगे और यहीं पे हम हींग डाल देंगे। तो एक चौथाई छोटे चम्मच के करीब हींग का इस्तेमाल करें। आप चाहे तो यहाँ पे खड़े मसाला यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि तेज़पत्ता, दालचीनी वगैरह। मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है। इसी के साथ हम यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज को बारीक कट करके डाल देंगे। तो यहाँ पे ये प्याज को डाल के हमें अच्छी तरह से इसे मिला देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने प्याज को अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। तो मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनट का समय लगेगा इसे गोल्डन ब्राउन होने में। जैसे ही हमारा प्याज पक जाएगा इसमें हम डाल देंगे एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हम इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे और मीडियम फ्लेम पे हमें अदरक लहसुन का कच्चापन निकलने तक इसे पका लेना है। जैसे ही हमारा प्याज, अदरक लहसुन वगैरह पक जाएगा इसमें हम डाल देंगे सूखे मसाले। तो यहाँ पे एक चौथाई छोटे चम्मच हल्दी पाउडर का यूज़ करें, एक छोटा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का यूज़ करें और आधा छोटा चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर का यूज़ करें। बस इतने ही सूखे मसाले पड़ेंगे यहाँ पे फिलहाल। और अब हम यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे सूखे मसाले को अच्छी तरह से पकने तक पका लेंगे जब तक इसका कच्चापन निकल ना जाए। तो यहाँ पे ये सूखे मसाले पकने के बाद हम यहाँ पे दो टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने सिंपली मिक्सर ग्राइंडर में टमाटर को पीस लिया है। यहाँ पे मैंने टमाटर की प्यूरी नहीं यूज़ की है। इसी के साथ यहाँ पे नमक डाल देंगे। तो आप यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल दें, पर इस बात का भी ध्यान रखें कि हमने यहाँ पे चने को उबालते समय भी नमक का इस्तेमाल किया था, तो नमक का इस्तेमाल आप यहाँ पे हिसाब से करें। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक्कन रख के दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। तो दो तीन मिनट के बाद ये ढक्कन उठाया मैंने और आप देख सकते हैं कि हमारा जो मसाला है बहुत ही अच्छी तरह से तेल छोड़ने लगा है और बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो गया है। तो अब हम यहाँ पे एक छोटा चम्मच डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। तो यहाँ पे मैंने होममेड गरम मसाला पाउडर यूज़ किया है, इसे भी मिला देंगे। यहाँ पे हमें गरम मसाला डाल के इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। इसी के साथ हम यहाँ पे ये चने डाल देंगे। पर ये चने डालने के पहले आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आपका जो मसाला है वो बहुत ही अच्छी तरह से पका हो। अगर मसाला कच्चा रहेगा तो सब्ज़ी का टेस्ट जो है वो इतना अच्छा नहीं आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे चने को मैंने पानी के साथ डाल दिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे ढक्कन रख के तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। तो तकरीबन सात मिनट के बाद ये ढक्कन उठाया मैंने और आप देख सकते हैं कि हमारी जो सब्ज़ी है बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो गई है और इसका रंग भी बहुत अच्छा आया है। इसी के साथ यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दें आप और ये हमारी जो सब्ज़ी है बन के तैयार हो गई है। बहुत ही कम समय और कम मेहनत में आप बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी बना सकते हैं चने की। आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद करके इसे ढक्कन रख के दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और दो तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसका रंग बहुत ही अच्छा आया है। तो अब हम इसे ले चलते हैं सर्व करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे इसे सर्व कर दिया एक सर्विंग बाउल में और आप सब्जी का कलर देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा आया है। सब्जी का रंग, टेक्सचर एकदम परफेक्ट है। बहुत ही कम मसालों में हमने ये मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी सब्जी बना के तैयार की है। लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ता रख के मैं इसे गार्निश कर देती हूँ ताकि ये दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे। आप इस सब्जी को रोटी, फुल्का, पूरी, पराठा या फिर राइस किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ ये सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है।
आज की रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और रेसिपी ट्राई करने के बाद अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।